हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Dr Kumar Rohit है। मैं M.Ch यूरोलॉजिस्ट हूँ और यहाँ Big Apollo Spectra में पिछले दो साल से as a senior consultant urologist काम कर रहा हूँ। मित्रों, आज हम प्रोस्टेट के बारे में कुछ बात करना चाहेंगे। प्रोस्टेट सर्वप्रथम तो ये मिथ बन चुका है कि प्रोस्टेट एक बीमारी है। प्रोस्टेट कोई बीमारी नहीं है। प्रोस्टेट हमारे शरीर का एक अंग है। ये एक ग्रंथि है जो हमारे पेशाब रास्ते के बगल में होता है और जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, नॉर्मली 55 साल के बाद जैसे जैसे ये ग्रंथि का साइज़ बढ़ता है, पेशाब के रास्ते पर दबाव बढ़ता जाता है और इसकी वजह से हमारे मरीज़ों को पेशाब जल्दी जल्दी होना, पेशाब रुक कर होना, कई बार पेशाब कपड़े में हो जाना, पेशाब का धार कमज़ोर हो जाना, ये सारी बीमारियाँ होती हैं। कुछ लोगों के पेशाब में खून भी आना शुरू हो जाता है। प्रायः जब हमारे पास मरीज आता है तो हम लोग इसकी इलाज की शुरुआत दवाइयों से करते हैं, लेकिन दवाइयाँ इसका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे मरीज का उम्र बढ़ते जाता है और प्रोस्टेट का साइज़ बढ़ते जाता है तो जो ऑपरेशन होता है वो भी जटिल होते जाता है। इसलिए प्रोस्टेट का इलाज हो ये ज़रूरी है, लेकिन सही समय पर इलाज हो वो इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। प्रोस्टेट का इलाज पहले इंसिजन देकर यानी चीरा देकर के हुआ करता था। उसमें मरीजों को आठ से दस दिन बेड पर रहना पड़ता था, खून की भी आवश्यकता होती थी, ऑपरेशन होने के बाद भी प्रायः दिक्कत होती थी। लेकिन अब प्रोस्टेट का ऑपरेशन हम लोग मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी कहते हैं जिसे, जिसमें बिना कोई चीरा लगाए ऑपरेशन किया जाता है और मरीज को दूसरे या तीसरे दिन घर भेज दिया जाता है। प्रायः ये एक अन्य भ्रम फैला हुआ है कि जो एंडोयूरोलॉजिकल या जो मशीन द्वारा जो प्रोस्टेट का ऑपरेशन होता है, इसमें कंप्लीट प्रोस्टेट नहीं निकलता है। ऐसा नहीं है। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप ऑपरेशन कहाँ करवा रहे हैं, किन से करवा रहे हैं और वो कितने स्किल्ड हैं इस ऑपरेशन में। प्रोस्टेट का ऑपरेशन होने के बाद भी हम लोग मरीजों को अपने देखरेख में रखते हैं और उनसे बीच-बीच में समय-समय पर मिलते रहते हैं ताकि फॉलोअप होता रहे और ये पता चलता रहे कि उनको कोई और दिक्कत तो नहीं है। किडनी में होने वाले पथरी के बारे में जानकारी शेयर करेंगे।
पथरी प्रायः किडनी में बनती है, लेकिन किडनी में बनने के पश्चात कुछ पथरियाँ वहीं पर ग्रो करते जाती हैं और जैसे जैसे उनका साइज़ बढ़ते जाता है, मरीज़ को तकलीफ़ें शुरू होती हैं। अगर पथरी छोटी हो, यूजुअली 6 से 1 सेंटीमीटर 10 एमएम के बीच में, 6 से 10 एमएम के बीच की पथरी सरक कर नली में आकर फंस जाती है। ऐसे में मरीजों को बहुत ही तेज दर्द का एहसास होता है, पेशाब में जलन होता है, कभी-कभी पेशाब में खून भी आता है और दर्द के साथ उल्टियाँ भी होने लगती हैं। ये पथरी अगर सरक कर नीचे पेशाब के थैली में चली जाए तो मरीज का पेशाब एकाएक रुक भी सकता है, जो अत्यंत ही कष्टदायी होता है। कई बार मरीजों को बुखार भी आता है। हमारे पास जब मरीज़ आता है तो जब नली में पथरी रहता है तो हमारे ओर से यही सुझाव रहता है कि उस पथरी का यथाशीघ्र ऑपरेशन करवाएं। उसका कारण ये है कि ये जो पथरी आकर नली में फंसा हुआ रहता है, इसकी वजह से किडनी में सूजन होने लगता है और ये सूजन की वजह से कभी-कभी इन्फेक्शन शुरू हो जाता है और इन्फेक्शन होने के वजह से किडनी में खराबी आ सकती है। ये खराबी परमानेंट किडनी को डैमेज कर सकता है। ऐसे में अनटिल कि वो स्टोन काफ़ी छोटा हो, जो दवा से निकलने योग्य हो, तभी हम लोग दवा दे करके वेट करते हैं, वो भी तय समय सीमा के अंदर ही। अन्यथा हम लोग उस पथरी के लिए मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी द्वारा उसको परमानेंटली क्लियर करने की कोशिश करते हैं। ये जो सर्जरी होती है, इसमें हम लोग मरीज के नैसर्गिक नेचुरल रास्ते द्वारा मशीन को डाल करके पथरी के पास पहुंचकर पथरी को बहुत छोटे-छोटे कणों में तोड़ डालते हैं। तोड़ने के बाद वो कण एक-एक करके पेशाब रास्ते द्वारा ही शरीर से बाहर निकल जाता है। इसमें मरीज को कभी भी थ्रू आउट प्रोसीजर दर्द नहीं होता है और मरीज अगले दिन ही डिस्चार्ज करने के लायक हो जाता है। इसमें किसी भी तरह का शरीर में कोई छिद्र, कोई चीरा, किसी तरह की कोई कष्ट नहीं होती है। जिस भी मरीज को एक बार पथरी बनता है, उसको वापस पथरी बनने का लगभग 50% चांस रहता है। इसलिए छुट्टी देते वक्त मरीज के डिस्चार्ज के दौरान जो सावधानियां बरतनी बहुत ज़रूरी हैं, वो हम लोग उन्हें डिटेल में समझाते हैं और बताते हैं, ताकि भविष्य में वो इस बीमारी से बचे। हम पेशाब में होने वाली कुछ तकलीफ़ों के बारे में जानकारी शेयर करेंगे।
पेशाब में होने वाली सबसे खतरनाक बीमारी जो कि पेशाब का कैंसर है, उसमें हमारे पेशाब में जब भी पेशाब का रंग लाल होने लगे या पेशाब में खून के थक्के आने लगे तो हमें ओवर द काउंटर ड्रग्स लेने की जगह बगल बगल के फिजिशियन या ड्रग स्टोर में जाकर दवाइयाँ लेने की जगह किसी स्पेशलिस्ट यूरोलॉजिस्ट से जाकर के मिलना चाहिए। उसका कारण यह है कि ये जो पेशाब में खून आ रहा है, ये किसी गंभीर बीमारी यानी कि कैंसर की वजह से भी हो सकता है। यूजुअली ये जो पेशाब में खून आता है, ये मरीज को दर्द नहीं देता है। इस वजह से कई लोगों को ये लगता है कि चूँकि दर्द नहीं हो रहा है तो ये आप रूपी ही ख़त्म हो जाएगा। कई बार ऐसा भी होता है कि दो तीन दिन खून आए या दो तीन बार पेशाब में खून आए, उसके बाद स्वतः ही ये खून आना बंद हो जाता है। इसका यह मतलब कतई नहीं कि वो बीमारी ख़त्म हो गया है। बहुत ही ज़रूरी है कि इस प्रॉब्लम का अच्छे से इवैल्यूएशन हो, जांच हो और प्रॉब्लम के जड़ तक पहुंच करके उसका निदान हो। अन्यथा इस गलत फहमी में कि बीमारी खत्म हो चुकी है, यह बीमारी को अत्यंत ही घातक रूप लेने का मौका दे देता है। दूसरा कॉमन प्रॉब्लम है पेशाब जल्दी जल्दी होना या पेशाब का धार खराब होना। ये प्रॉब्लम पेशाब के रास्ते की पथरी हो या प्रोस्टेट हो या पेशाब के रास्ते का सिकुड़न हो, इनमें प्रायः कॉमन रूप से देखा जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ मरीजों के कपड़े में पेशाब हो जाता है। इस तरह का प्रॉब्लम इतना साइकोलॉजिकल ट्रॉमा देता है कि ऐसे मरीज किसी दूसरे के घर भी जाना या रहना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि ये शारीरिक ही नहीं, सामाजिक रूप से भी काफ़ी बुरे रूप में देखा जाता है। ऐसे में ये ये बहुत ज़रूरी है कि हम इसके पीछे के कारण को समझें और यह बीमारी जो है वो बिल्कुल भी लाइलाज नहीं है। इसे हमारी भाषा में ओवर एक्टिव ब्लैडर कहते हैं, जिसमें पेशाब की थैली अपने अंदर काफ़ी देर तक पेशाब रोक पाने में असक्षम होती है, जिसके वजह से पेशाब थोड़ी ही देर के बाद लीक हो जाता है और वो कपड़े में लग जाता है। इसी तरह से कई बार ऐसा भी होता है कि साठ पैंसठ साल से ज़्यादा जब हमारी उम्र हो जाती है तो हम लोग बहुत सारे प्रॉब्लम्स को आपरूपी अपना लेते हैं, जैसे रात में तीन बार चार बार उठकर पेशाब करना। कई बार मरीज कहते हैं कि ये तो बुढ़ापे की वजह से है। बुढ़ापा कोई बीमारी नहीं है।
बीमारी हर उम्र में इलाज योग्य होती है। इसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि आप एक अच्छे यूरोलॉजिस्ट के संपर्क में आएँ और उस बीमारी को जड़ से ख़त्म करें। स्वतः ही यह मान लेना कि मेरी उम्र चूँकि बढ़ गई है इसलिए ये सारे प्रॉब्लम्स तो होंगे ही, ये बिल्कुल ही गलत है। आपके प्रॉब्लम का एक सर्टन रीज़न है, कारण है और उस कारण को अगर अच्छे से सॉल्व किया जाए तो आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा। Thank you.